How many more Palestinians must die before the Prime Minister condemns Israel for violating international law?
ब्रिटिश संसद में मुस्लिम सांसद जरहा सुल्तान ने फिलिस्तीन के लिए उठाई आवाज़, यूके के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने दिया हैरान कर देने वाला जवाब। Israel Hamas संघर्ष के बीच ब्रिटिश संसद में फिलिस्तीन को लेकर मुस्लिम सांसद ने कत्लेआम पर यूके के रुख पर आपत्ति जताई है। मुस्लिम सांसद जरहा सुल्तान ने यूके की सरकार से इसराइल की लगातार बमबारी पर टिप्पणी करते हुए कहा, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री द्वारा इसराइल के वॉर क्राइम्स की निंदा करने और गाजा में युद्ध विराम का आह्वान करने से पहले कितने और फिलिस्तीनियों को शहीद होना होगा। ब्रिटिश सांसद जरहा सुल्तान ने आगे कहा कि कुछ लोग गाजा में मानवीय संकट के बारे में ऐसे बात करते हैं जैसे ये कोई कुदरत का कहर हो। इसराइल की बड़े पैमाने पर बमबारी और पानी, खाना, बिजली और ईंधन को बंद करने का परिणाम है। मानवीय संकट से निपटने के लिए हमें युद्ध विराम और मासूमों को सजा देने से रोकने की जरूरत है। आपको बता दें, ब्रिटिश सांसद ने अपने बयान में कहीं भी हमास के हमलों का समर्थन नहीं किया है और ना ही इसराइल के हमलों को ठीक बताया है। सांसद ने उन मजलूम अवाम के लिए आवाज उठाई है जो इस राजनीतिक जंग में कुचले जा रहे हैं। ब्रिटिश सांसद के इस बयान पर यूके के प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनक ने कहा कि मैं माननीय महिला सांसद की इस टिप्पणी से सहमत नहीं हूं, क्योंकि हमास हमले कर रहा है और इसराइल अपना बचाव कर रहा है, दोनों में फर्क है। ब्रिटिश संसद में मुस्लिम सांसद जरहा सुल्तान के इस बयान को लेकर जनता ने सोशल मीडिया पर कहा, सही कह रही है आप, लेकिन आप ही का पीएम इसराइल के साथ है। वहीं एक और यूजर ने कहा, दुनिया में दो किस्म के जानवर अनभक्त है, एक ये जब किसी गैर इस्लामी कंट्री पर जुल्म हो सब आतंकवाद का तबला बजाने लगते हैं, दूसरा ये कि जब वही कंट्री किसी इस्लामी कंट्री पर बच्चों, औरतों, बूढ़ों, मस्जिदों को और यूएन की संस्थाओं को, स्कूलों, अस्पतालों को निशाना बनाता है तो सब मौन हो जाते हैं। Israel Hamas संघर्ष के बीच मुस्लिम सांसद जरा सुल्तान के इस बयान को आप कैसे देखते हैं? कमेंट में अपनी राय जरूर दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरें सबसे पहले आप तक पहुंच सके।